Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग collar वाला कुर्ता बनाना सीखेंगे। तो चलिए video को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने पूरे कपड़े को इस तरह से ओपन करके बिछा लिया है। अब हम इसको इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे। तो इसकी हम फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग अलग-अलग करेंगे। तो ये पहले हम लोग फ्रंट पार्ट की कटिंग कर लेते हैं। इस तरह से हमने डबल फोल्ड में कपड़े को लिया है। अब हमको कुर्ते की जितनी भी लंबाई रखनी है उसमें से एक इंच प्लस करके लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। इसके बाद हम ऊपर की तरफ से ये जो हमारा पैटर्न है यहाँ से लंबाई का निशान लगाएंगे। ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। जितनी भी हमारी लंबाई आई है कुर्ते की, इस तरह से हम पूरी लाइन ड्रॉ कर लेंगे बराबर। और सेम ऐसे ही हम ऊपर साइड भी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब ये हमारा हुआ लंबाई का कपड़ा, ठीक है। इतने में हमारी लंबाई निकल के आई। अब हम क्या करेंगे, कपड़े के ऊपर की तरफ से, कपड़े के बंद भाग की तरफ से अब हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो हम collar वाला कुर्ता बना रहे हैं इसलिए हम ये शोल्डर आठ इंच लेंगे। इस तरह से आठ इंच लेने के बाद अब हम गले की कटिंग बाद में करेंगे, यानी कि पेपर पेस्टिंग से बनाएंगे, इसलिए हम यहाँ पे नाप नहीं लगाएंगे। अब हमने जो शोल्डर का निशान लगाया वहाँ से नीचे की तरफ आर्म होल के लिए हम सात इंच पर निशान लगाएंगे। इस तरह से हमको लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इसके बाद अब हम इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे। इस तरह से बॉक्स बनाने के बाद फ्रेंड्स हम इसमें डेढ़ इंच का गोलाई देंगे। सेंटर से इस तरह से डेढ़ इंच पर मार्क करेंगे। टेढ़ी बिल्कुल सीधी सेंटर से लाइन खींचेंगे और इस तरह से बिल्कुल गोलाई में शेप दे देंगे। इसके बाद अब हम चेस्ट का चौथा भाग निकाल के इस तरह से निशान लगाएंगे। उसमें से दो इंच प्लस करके कपड़े को लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए कपड़े के। इसके बाद अब हम शोल्डर से बिल्कुल सेंटर से बारह इंच पर निशान लगाएंगे। इसके बाद नीचे की तरफ उन्नीस इंच पर निशान लगाएंगे। तो ये हमारा हिप का निशान होगा और ये पेट का निशान होगा। इस तरह से निशान लगाने के बाद अब हम अपने पेट का चौथा भाग निकालेंगे। जितनी भी नाप है उसमें से दो इंच प्लस करके वो निशान लगा देंगे। इसके बाद हमारी हिप यानी कि कमर जितनी भी है उसका हम निशान लगाएंगे। तो इस तरह से हम अपने हिप का कम निशान लगाएंगे। तो जितना भी हमारा हिप है उसका हम चौथा भाग निकालेंगे, उसमें से दो इंच हम प्लस कर देंगे। इस तरह से हमने निशान लगा लिया। अब इन निशानों को सेम इसी तरह से हमको मिला देना है। हमने इस तरह से मिला दिया है। इसके बाद अब हम नीचे की तरफ घेरा का निशान लगाएंगे। तो जितना भी हमारा घेरा लेना है उसमें से हम एक इंच प्लस करेंगे। तो जैसे कि हमको लेना है दस इंच, तो मैंने ग्यारह इंच इस तरह से मार्क किया और इस तरह से बिल्कुल हमको लाइन खींच लेनी है, यानी कि इस तरह से बिल्कुल मिला लेना है। अब हम सेम जिस तरह से निशान लगाए हैं इस तरह से हम इसकी कटिंग कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स, ये मैंने कटिंग कर ली है। अब हम क्या करेंगे, इसको साइड में रखेंगे। अब जितना कपड़ा बचा है उसको फिर से हम डबल फोल्ड में लेंगे। अब हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। इस तरह से हमने डबल फोल्ड में ले लिया है। अब जो हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग की थी उसको इस तरह से हमको उसी के ऊपर रखना है। इस तरह से रखने के बाद अब हम फ्रंट पार्ट से बैक पार्ट को एक इंच बड़ा लेंगे। इस तरह से, इस तरह से एक इंच पर मार्क करने के बाद पूरे में इस तरह से निशान लगा लेंगे। इसके बाद अब हमको आर्म होल पे हाफ इंच बैक वाले को ज़्यादा लेना होता है कपड़े में। इस तरह से हम हाफ इंच ज़्यादा कट करेंगे तो निशान लगा लेंगे। इसके बाद ये निशान लगाने के बाद अब हम पूरे में निशान लगा लेंगे जितना हमारा फ्रंट पार्ट है। अब हम सेम इसको ऐसे ही जैसे हमने निशान लगाया है कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारी फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इसमें जो हमने बैक पार्ट में जो हमने कटिंग की है, लेकिन इसमें हमको गले की कटिंग करनी पड़ेगी क्योंकि collar लगाते हैं, इसलिए हम इसको पेपर पेस्टिंग से नहीं पलटेंगे। इस तरह से हम इसको कटिंग कर लेंगे। तो इसकी विड्थ मैंने ली है तीन इंच, इसकी लंबाई है दो इंच। इस तरह से हमको एक बॉक्स बना लेना है। दो इंच पे गोलाई देनी होती है हमको। तो इस तरह से हमने गोलाई दी और इसको भी इस तरह से कट कर लेंगे। तो ये हमारे फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है फ्रेंड्स। अब हमारा जो भी कपड़ा बचा हुआ है उसमें से हम आस्तीन निकालेंगे। तो आस्तीन के लिए मैंने इस तरह से चार फोल्ड में कपड़े को रखा हुआ है और जो भी हमारा कपड़ा है इस तरह से कपड़े के बंद भाग की तरफ से हम अपने आस्तीन की लंबाई लेंगे। तो जितनी भी हमारी लंबाई है उसमें से हम एक इंच प्लस करके लेंगे, इस तरह से निशान लगा लेंगे। ये निशान लगाने के बाद फ्रेंड्स अब हम इधर की तरफ अपना लंबाई लेंगे। तो ये हमको कितना लेना होता है, जितना भी हमारा चेस्ट होता है उसका हम चौथा भाग निकाल के इस तरह से निशान लगाएंगे। ये निशान लगाने के बाद अब हम इसमें गहराई देंगे तो तीन इंच की देंगे क्योंकि ये हमारी फुल स्लीव्स है, इसलिए हम इसमें तीन इंच की गहराई देते हैं। अब ये जो हमने तीन इंच की गहराई दी है ऊपर की तरफ से इस तरह से हमको मार्क कर लेना है। ये मार्क करने के बाद फ्रेंड्स अब हम इस तरह से नीचे का बॉटम लेंगे। जितनी भी हमारी स्लीव्स का बॉटम है उसमें से हम एक इंच या दो इंच प्लस कर लेंगे, जितना भी आपको कपड़े की मार्जिन लेना है। इस तरह से हमने निशान लगा लिया है। अब हमने ये जो हमको इधर आर्म होल की तरफ जोड़ना होता है, इधर की तरफ से हम इस आकार का शेप देंगे। तो इस तरह से हमको शेप दे देना है।
और सेम ऐसे ही हम कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये मैंने अपने स्लीव्स की कटिंग कंप्लीट कर ली है, आप देख सकते हो। इसके बाद इसको हम पूरा ओपन करेंगे। इस तरह से ओपन करने के बाद अब हमको एक साइड हाफ इंच डाउन करना होता है, सिर्फ एक साइड करेंगे, एक साइड नहीं करेंगे। तो इस तरह से हाफ इंच बीच में निशान लगाएंगे और साइड से इस तरह से गोलाई से हम इसको मार्क कर देंगे और सेम ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो ये मैंने कटिंग कंप्लीट कर ली है और ये हमारे स्लीव्स की फुल कटिंग हो गई है। अब हम लोग सिलाई की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग सिलाई करेंगे। सबसे पहले हमको गले को पलटना होगा। तो गले को पलटने के लिए हमको बकरम की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको जितनी भी गले की लेंथ लेनी है उसमें से हमको गले को कट कर लेना है, यानी कि बकरम को इस तरह से हम कट कर लेंगे। जितनी लेंथ लेनी है गले की, एक इंच प्लस करके हम बकरम को कट करेंगे। इस तरह से कट करने के बाद तीन इंच पर इस तरह से निशान लगाएंगे और आपको जो भी शेप देना है गले का वो शेप दे दीजिएगा। इस तरह से हमको शेप दे देना है। आप पेन का भी यूज़ कर सकते हो इस तरह से, जिससे कि पहले हम पेन से इस तरह से निशान लगा लेंगे तो बहुत ही आराम से हमारा निशान बन जाएगा। और इस तरह से हम कट कर लेंगे इसको। अंदर का भी हम निकाल देंगे बकरम को। इस तरह से हमने गले को कट कर लिया है। अब हमको चाहिए इससे एक इंच बड़ा कपड़ा इस तरह से। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग इसमें प्रेस कर लेते हैं। तो ये मैंने प्रेस कर लिया है। इसके बाद अब हम इसको कट कर देंगे। तो थोड़ा सा मोड़ने के लिए कपड़े को बचाएंगे, बाकी एक्स्ट्रा कपड़ा इसको हम कट करके निकाल देंगे इस तरह से। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करके पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो ये फ्रेंड्स मैंने सिलाई लगा ली है। इसके बाद इसका हम सेंटर निकालेंगे इस तरह से, और इस तरह से करने के बाद, फोल्ड करने के बाद इस तरह से हम इसमें चौक लगा लेंगे बिल्कुल सेंटर पर। और अपने फ्रंट पार्ट को लेंगे तो इसको फ्रंट पार्ट को हम सीधा रखेंगे बिल्कुल, और अपने बकरम को इस तरह से सीधे में सीधा मिलाएंगे, इस तरह से रखेंगे और इस तरह से सेंटर पे रख के बिल्कुल पहले हम सेंटर पे लगा लेंगे सिलाई। इस तरह से मैंने लगा ली है, यहाँ तक लगानी है, पूरे में नहीं लगानी है। अब हम क्या करेंगे, बिल्कुल बकरम के साइड से, बकरम में हमको सिलाई नहीं चलानी, बिल्कुल साइड से सिलाई चलानी है। और हम इस तरह से पूरे बकरम में सिलाई लगा लेंगे गले में। अब ये सिलाई लगाने के बाद बिल्कुल हाफ इंच से भी कम इस तरह से बचा के कपड़े को कट कर लेंगे। अब हम सिलाई तक हमें कट नहीं लगाना है, हल्के हल्के से कट लगा लेने हैं पूरे गले में। इस तरह से कट लगाने के बाद अंदर की तरफ पूरा गला हमको फोल्ड कर देना है अच्छे से।
इस तरह से फोल्ड कर देना है। तो हमने फोल्ड कर लिया है। अब पीछे की तरफ हम इसको पेस्ट कर देंगे। ये जो हमारा गला हुआ है ना, तो इसको हम अब तुरपाई करेंगे, लेकिन तुरपाई करने से पहले हम इसमें बड़ी बखिया से इस तरह से सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि हमें बाकी की सिलाई करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस तरह से अब हम अपने बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट को रखेंगे। तो सीधे में सीधा मिलाना है और उल्टा साइड हमको दोनों के ऊपर रखने हैं। इस तरह से रखने के बाद अब हमने इसमें शोल्डर पे हाफ इंच डाउन करना होता है, तो हम लोगों ने डाउन नहीं किया था, तो अब कर लेते हैं। इस तरह से दोनों को बराबर मिला के रखेंगे। उधर साइड से आर्म होल की तरफ से हम हाफ इंच पर मार्क करेंगे इस तरह से, और इधर बिल्कुल पूरा कपड़ा रहेगा इस तरह से। ये मार्क किया और ऐसे ही अब हम कटिंग कर लेंगे। तो ये हमने कटिंग कर ली है। अब हम इसमें सिलाई लगा लेंगे बराबर से। तो फ्रेंड्स, जैसे हमने इसको कट किया है सेम ऐसे ही हम दूसरे वाले शोल्डर को भी कट करके सेम ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे। तो ये मैंने लगा लिया है। अब इसके बाद हम लोगों को इसको इसमें फिटिंग देनी होगी। तो अब हम एक साइड निशान लगाए थे, चाहते तो दोनों साइड इसको छाप सकते थे, लेकिन हमको हो सकता है कि ये आगे पीछे हो गया हो, तो इसलिए हम फिर से इसमें एक बार नाप लगा लेंगे। इस तरह से सारी फिटिंग का नाप लगा लेंगे और नाप लगाने के बाद ये जो तीनों निशान लगाए इनको फिर से इस तरह से मिला देंगे। एक साइड तो लगाए थे लेकिन एक साइड नहीं लगाए थे। इस तरह से मिलाने के बाद अब हमने जिस तरह से मार्क किया है सेम वही उसी के ऊपर हम लोग सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये मैंने दोनों तरफ सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। इस तरह से हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें collar लगाएंगे सबसे पहले। तो फ्रेंड्स, मैंने collar को कट करके रखा है। ये हमने साढ़े तेरह इंच लिया है लंबाई में और इसकी चौड़ाई है डेढ़ इंच। आप जितनी भी चौड़ाई रखना चाहो वो रख सकते हो। दो इंच तक ज़्यादा से ज़्यादा बनती है, ज़्यादा चौड़ी नहीं फिर अच्छी लगती है। इस तरह से मैंने इसको फोल्ड किया था डबल फोल्ड, और इस तरह से आगे की साइड मैंने गोलाई दी है। इसके बाद हमको इससे डबल कपड़ा चाहिए, यानी कि जितनी हमारी बकरम है उससे डबल हम कपड़े को लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स, हमने बकरम को कपड़े पे पेस्ट कर दिया है, प्रेस करके इस तरह से ये हमने चिपका लिया है, पूरा चिपक गया। ये हमारा चिपकाने वाला बकरम है। इसके बाद इसको इस तरह से फोल्ड करना है और बिल्कुल साइड से हमको सिलाई लगानी है, बकरम के ऊपर नहीं लगानी है, केवल कपड़े में आनी चाहिए। इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे पूरे ही collar पे। तो ये हमने सिलाई लगा ली है पूरे में। अब हम इसको इस तरह से पूरा ओपन कर लेंगे, यानी कि इसको अंदर की तरफ कर देंगे अपने collar को, बकरम को इस तरह से सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद अब हम इसको बिल्कुल ऊपर की तरफ से सिलाई लगाएंगे, इधर से कोने से चलेंगे इस तरह से पूरे में ही हम सिलाई लगा लेंगे। तो बिल्कुल साइड से और फिनिशिंग के साथ में हमको सिलाई लगानी है। ये हमारी collar पे सिलाई लग गई है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो इस तरह से।
और अब हम इसको जोड़ेंगे अपने कुर्ते में। तो चलिए हम लोग जोड़ लेते हैं। इस तरह से हमने अपने collar को लिया और कुर्ते को लिया। तो बैक पार्ट से हमको जोड़ना ही शुरू करना है। तो हमको इसका बैक पार्ट का सेंटर निकाल लेना है और अपने collar का सेंटर निकाल लेना है। इस तरह से हमको रखना है और इस तरह से बिल्कुल सिलाई लगानी है। तो ये जहाँ तक हमारी collar आएगी आगे गले तक इस तरह से हमको लगानी है। तो फ्रेंड्स, बैक पार्ट की तरफ से हम लोग इसलिए लगाते हैं जिससे कि हमारी दोनों साइड collar बिल्कुल बराबर आए आगे की तरफ। तो इस तरह से हमको पूरे में ही सिलाई लगा लेनी है। और सिलाई लगाते समय हम ध्यान देंगे बकरम में हमारी सिलाई नहीं चलनी चाहिए, बिल्कुल कपड़े के साइड से हमारी सिलाई चलनी चाहिए। इस तरह से हम पूरे ही collar में अब सिलाई लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारी सिलाई लग के कंप्लीट हो गई है, आप देख सकते हो। इस तरह से हमने collar को लगा लिया है। ये हमारी collar कुर्ते में ज्वाइंट हो गई है। इसके बाद ये हमारा आगे का पार्ट होगा। इस तरह से अभी हमारा ये ओपन है। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हमको क्या करना है, ये जो हमारा मार्जिन वाला कपड़ा है ना, इसमें हम थोड़ा-थोड़ा सा कट लगा लेंगे। सिलाई हमारी नहीं कटनी चाहिए कट लगाते समय, ये ध्यान रखना है। इससे हमारी collar पलट जाएगी बहुत ही आसानी से। अब हमारा ये जो मार्जिन वाला कपड़ा है इसको हम ऊपर की तरफ रखेंगे, यानी कि अपने collar की तरफ रखेंगे, बकरम की तरफ। इस तरह से हमको पूरे मार्जिन वाले कपड़े को ऊपर की तरफ फोल्ड कर देना है। इसको फोल्ड करने के बाद अब ये जो हमारा कपड़ा बचा हुआ है इसको हम इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इस तरह से फोल्ड करके बिल्कुल ऊपर से सिलाई लगाएंगे। इधर से तो हम सिलाई ऊपर से ही लगाएंगे, बिल्कुल साइड से ही हमारी सिलाई आनी चाहिए, लेकिन पीछे की तरफ देखो हम बकरम के ऊपर बिल्कुल सिलाई नहीं लगाएंगे। ये जो हमारी सिलाई थी ना, यहीं से हमारी सिलाई आनी चाहिए, बकरम के ऊपर नहीं आनी चाहिए। इस तरह से हम पूरे में सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये हमारी collar लग गई है, आप देख सकते हो कितनी फिनिशिंग के साथ में लगी है। मैं आपको पीछे साइड दिखाती हूँ। देखो पीछे हमारी collar में बिल्कुल भी सिलाई नहीं लगी है, बिल्कुल नीचे की तरफ लगी है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ video को लाइक कर देना। और इसका फ्रिल हम लोग अगली video में कंप्लीट करने वाले हैं। स्लीव्स भी आप इसकी लगा लो इसके बाद में। तो फ्रेंड्स, सारा कुछ हम अगली video में कंप्लीट करेंगे। अगर आप देखना चाहते हो तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कर देना।